हेलो भैया, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका चैप्टर या अध्याय Motion या गति, और आज हम इसमें पढ़ने वाले बच्चों GRAPHICAL REPRESENTATION OF MOTION BY EQUATION, यानी इक्वेशंस के द्वारा ग्राफिकल Motion को रिप्रेजेंट करना, और इसमें डेरिवेशन भी है बच्चों आपका। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। तो ये क्या है बच्चों, equation of Motion by graphical method, यानी ग्राफिकल विधि द्वारा गति के समीकरण। तो बेसिकली होता क्या है बच्चों, When an object moves along a straight line with uniform acceleration, it is possible to relate its velocity acceleration during motion and the distance covered by it in a certain time interval by a set of equations known as the equation of motion. यानी जब कोई वस्तु एक समान त्वरण के साथ एक सीधी रेखा में चलती है तो उसे के वेग गति के दौरान त्वरण और एक निश्चित समय अंतराल में उसके द्वारा तय की गई दूरी के समीकरणों के एक सेट द्वारा गति के समीकरणों के रूप में जाना जा सकता है। और इसके लिए हम तीन तरह तरह के इक्वेशंस को यानी तीन तरह के समीकरणों को इस्तेमाल करते हैं बच्चों। पहला आपका v is equal to u plus A t बच्चों, दूसरा आपका बच्चों s is equal to u t plus half a t square, तीसरा है बच्चों आपका two a s is equal to v square minus u square बच्चों। अब इसमें बच्चों u क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है यानी प्रारंभिक वेग है, ठीक है बच्चों, और ये तभी मिलेगी आपको जब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा। T यहाँ पे टाइम है यानी समय है, v क्या है, फाइनल वेलोसिटी है बच्चों आपकी यानी अंतिम वेग है बच्चों आपका। S क्या है, distance travelled by the object, यानी S क्या है, वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी है बच्चों। तो ये बेसिक चीजें हैं बच्चों इसमें। फिर क्या करता है बच्चों, अब जो ये वाली इक्वेशन है पहले वाली 8.5 जिसका नाम दे दिया मैंने, वो क्या करती है, वेलोसिटी टाइम रिलेशन यानी वेग समय के संबंध का वर्णन करती है बच्चों। फिर दूसरी वाली जिसे मैंने क्या नाम दे दिया, 8.6 नाम दे रखा है, ये क्या है, स्थिति समय यानी डिस्टेंस, स्थिति कहाँ है उसकी और समय क्या है उसके संबंध को प्रतिनिधित्व करती है। तीसरी क्या है बच्चों, जिसे मैंने 8.7 नाम दिया है, ये क्या करती है, पोजीशन यानी उसकी स्थिति कैसी है, वेलोसिटी क्या है, इन दोनों के समय को दर्शाती है। ये टाइम को हटा देती है, यानी जो स्थिति और वेग के बीच के संबंध को दर्शाता है समीकरणों से प्राप्त किया जा सकता है और इसमें टी को हटा दिया जाता है। बेसिकली ये थ्री इक्वेशन क्या करते हैं, हम ग्राफिकल मेथड से जैसा कि हमने पहले देखा, तीन समीकरणों को ग्राफिकल विधि द्वारा भी हम प्राप्त कर सकते हैं बच्चों। अब कैसे करते हैं जरा पहले वाले में देखते हैं। पहले वाले में क्या देखना है बच्चों आपको, यहाँ पे हमको लेना है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, यानी ग्राफ वेग समय ग्राफ। अब इस साइड में आपको लेना है क्या, वेलोसिटी, और इस साइड में लेना है आपको समय, ठीक है। अब क्या है, जो यहाँ पे वेलोसिटी समय ग्राफ है एक समान त्वरण के साथ चल रहा है, ठीक है। ये इसका एक समान त्वरण की वजह से चलना हो गया बच्चों। अब इसमें क्या है, एक लाइन खींच करके आपको क्या करना है, यहाँ तक की दूरी को बना लेना है यू। तो बच्चों हमने क्या देखा यहाँ पे, हमने देखा कि ये यू हो गया हमारा। अब यहाँ पे ए एक्सीलेशन हमने को देखने को मिला बच्चों, क्या हुआ, ए से लेकर के बी तक, ठीक है। ये आ गया एक्सीलेशन इसका, किसके टाइम में, ये सारी चीज़ हुई टी टाइम में बच्चों हमारे, ये टाइम आ गया हमारा, ठीक है। अब नीचे वाला क्या हो गया, यू हो गया, ये हो गया ए टी और ये हो गया वी। कैसे कैसे आप देख लेते हैं जरा। इनिशियल वेलोसिटी क्या है हमारी, ओ ए है, यानी ये और ये, ये है हमारी ओ ए, ठीक है बच्चों, ये हमारी इनिशियल वेलोसिटी है यू, ठीक है बच्चों। दूसरी है फाइनल वेलोसिटी बी सी, ये हमारी फाइनल वेलोसिटी है ये बी सी, ठीक है, जिसे हम वी कहते हैं। और टाइम इंटरवल क्या हो गया, ये हमारा यहाँ से लेकर के यहाँ तक का हमारा हो गया टाइम इंटरवल बच्चों इसमें, ठीक है। तो चेंज इन वेलोसिटी क्या होगा, बराबर हो जाएगा final velocity minus initial velocity, यानी हमारा हो गया क्या बच्चों, जरा इसे साफ करके देख लेते हैं बच्चों, हमारा क्या हो गया ये बी डी, ठीक है बच्चों, बी और डी यानी यहाँ तक का, इन दोनों के बीच का अंतर, ठीक है बच्चों। फाइनल वेलोसिटी मतलब बी सी ये दोनों के बीच का, और आपका सी और डी इन दोनों के बीच का हो गया बच्चों, ठीक है। अब इससे हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे, तो जब आगे बढ़ेंगे बच्चों हम क्या करें, अगर इसे बी सी को इधर ले आए बी डी वाली साइड में, तो ये हमारे पास आ जाएगा बी डी ओ ए। अब ओ ए किसके बराबर होता है बच्चों हमारा, अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ओ ए हमारा होता है किसके बराबर, ओ ए हमारा होता है, ये ओ ए होता है हमारा सी डी के बराबर, ठीक है बच्चों, ठीक है।
तो जब हम इन्हें रिप्लेस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, B D is equal to V minus U. तो ये हमारी पहली इक्वेशन हो गई। ठीक है बच्चों, अब एक्सेलरेशन क्या होता है, ए बराबर होता है B D upon A D. ठीक है बच्चों, यानी हमारा एक्सेलरेशन और फिर जो हो गया ए डी यानी टाइम। ठीक है, तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ए डी बराबर होता है ओ सी के, जो कि है टाइम के। तो हमारा A is equal to B B D upon T आ गया। तो यहाँ से बी डी किसके बराबर हो गया, ए टी के। तो जब हमारी ये हो गई दूसरी इक्वेशन बच्चों। अब इन दोनों को जब हम कंबाइंड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा v is equal to U plus A T. ठीक है बच्चों, बेसिकली ये आपका थोड़ा सा मैथ्स का पार्ट है, तो आपको एक बार थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा इसे, और कुछ नहीं, डेरिवेशन आसान है, बहुत ही आसान है। चलिए अगली देख लेते हैं। अगले वाले में भी आपको सेम ऐसा ही लेना है, यानी कि यहाँ पे लेना आपको velocity time graph, u initial velocity, v final velocity, और आपके रिप्रेजेंटेशन भी वही है, लेकिन थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब हमने क्या किया है, यहाँ पे जो हमने ग्राफ लिया है वो distance travel by the object is the area enclosed within the graph O A B C, यानी ओ ए बी सी, ये चार पॉइंट में जो हमारा एरिया कंक्लोज्ड है उसको हमने कंसिडर किया है, और distance travelled by the object इसके बराबर मान लिया है। ठीक है बच्चों, अब इसके बराबर जब हमने मान लिया है तो क्या करना है हमें, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना है। अब डिस्टेंस ट्रेवल बाय ऑब्जेक्ट कहाँ पे, ये किसके बराबर हो गया, area of O A B C. अब ओ ए बी सी में दो चीज़ें हैं बच्चों, ये ऊपर का ट्राइंगल और नीचे का रेक्टेंगल, यानी दो चीज़ें हमें एरिया के तौर पे निकालनी पड़ेगी। तो हमारा पहला क्या हो गया, ट्राइंगल, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल है ए बी डी, ठीक है, ऊपर वाला ए बी डी। दूसरा है बच्चों आपका रेक्टेंगल, ठीक है, ओ ए डी सी, ठीक है बच्चों, एरिया ऑफ ट्राइंगल और एरिया ऑफ रेक्टेंगल, इन दोनों को मिला लेना है। जब इन दोनों को मिलाएँगे तो हमें क्या मिलेगा, length into breadth, rectangle length into breadth होती है, तो ओ ए गुणा ओ सी, ओ ए गुणा ओ ए गुणा ओ सी बच्चों आपका, ठीक है। फिर उसके बाद आया आपका क्या, फिर आ गया बच्चों plus half A D into B D, यानी बेस अपॉन एल्टीट्यूड। तो इसको इक्वेशन हमने वन माना। अब जिसकी, जब इसकी वैल्यूज को पुटअप करेंगे तो हमें क्या मिलेगा आखिरी में बच्चों, S is equal to U T plus half A T square. क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, ओ ए किसके बराबर हो गया बच्चों, यू के, ओ सी बराबर हो गया ए डी के जो कि है टी, और बी डी क्या निकाला था हमने पिछली बार वाली क्वेश्चन में भी निकाला था ए टी, तो A is equal to B D upon T या B D is equal to A T. तो इन सभी के वैल्यूज़ को पुटअप करने के बाद हमारे पास आ गया S is equal to U T plus half A T square. बच्चों थोड़ा सा दिमाग लड़ाना बच्चों, आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। फिर है तीसरी इक्वेशन बच्चों, तीसरी इक्वेशन में भी हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ लेना है, सेम कंडीशन है, यू है ओ है, सारी चीज़ें सेम रखनी है। बस अब क्या हो गया, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। चेंज क्या होगा, area of O A B C. अब area of O A B C में यहाँ पे हमने क्या लिया है सुन लो, पहले वाले में हमने लिया था बच्चों क्या, पहले वाले में क्या किया था बच्चों, हमने सिंपल कैलकुलेशन की थी, सभी चीज़ों को बराबर किया था जैसे कि हम मेंसुरेशन में करते हैं कि ये लाइन इसके बराबर होगी, वो लाइन उसके बराबर होगी। तीसरे वाले में क्या किया, पूरी फिगर को हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, पहले को रेक्टेंगल बना लिया, वो सॉरी पहले को, हाँ पहले को, पहले को आपने ट्रायंगल बनाया, दूसरे को रेक्टेंगल बनाया, यानी ऊपर वाले को ट्रायंगल, नीचे वाले को रेक्टेंगल। अब लगभग क्या किया हमने, इसी तरीके से इसी भी डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो गया, O A plus B C गुणा O C divided by two. ठीक है बच्चों, ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा पूरा पूरा जो है सारी चीज़ें आ गई इसमें। तो बच्चों तीसरे वाले में किसे कंसिडर करना है हमें, चतुर्भुज या ट्रिपेजियम को। उसका फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, उसका फॉर्मूला होता है one upon two H A plus B. तो हमें यही लेना है। यहाँ पे क्या करना है, हाइट और ए प्लस बी, ये लेंथ और ब्रेथ के लिए साइड्स की पैरेलल लेंथ जो होती है वो और बेस। ठीक है बच्चों, length of parallel sides A और बी होगी हमारी, और बेस ऑफ ट्रिपेजियम उसकी हाइट होगी, उसको हाइट में कंसिडर कर लेना है बच्चों। ठीक है, यानी एच इज क्या है, हाइट और distance between the parallel of sides में, और ए और बी आपकी पैरेलल साइड होगी। अब जब इसे कंसिडर करेंगे बच्चों में तो area of area of O A B C में हमें मिलेगा ओ ए प्लस बी सी गुणा ओ सी, किससे डिवाइड हो गया, से दो से। अब इसमें भी पुरानी वैल्यूज को जब हम पुटअप करेंगे तो हमें मिलेगा क्या, S is equal to U plus V गुणा टी बटे टू। अब क्योंकि हमने पहली इक्वेशन में क्या डिराइव किया था, v is equal to U plus A T, तो टी किसके बराबर हो गया, v माइनस यू बटे ए। अब इसको जब हम इक्वेशन में रखेंगे तो हमें मिलेगा क्या, s is equal to U plus V और v माइनस यू बटे टू ए। ये किस चीज़ को दिखाता है बच्चों, v square minus U square को दिखाता है। तो इसे सिंपली कन्वर्ट कर लेंगे इसमें, तो और टू ए को ले जाएंगे एस वाली साइड में, तो हमारे पास क्या आ जाएगी नई equation, two A S बराबर V square minus U square. ये आपका तीसरा समीकरण या थर्ड इक्वेशन हो जाएगी बच्चों। तो बच्चों यहाँ पे होता है ये वाला टॉपिक आपका कंप्लीट। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। अगर बच्चों आपको ये वीडियो नहीं समझ में आ रही, यानी कि इसमें कुछ चीज़ें आपको क्योंकि मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखना पड़ेगा, अगर कोई दिक्कत आ रही है तो इसे आप एक या दो बार वापस रिपीट करके देखिए, आपको समझ में आएगी, क्योंकि इसमें थोड़ी सी चीज़ें टेक्निकल हैं। जो बच्चे मैथ्स में अच्छी कमांड रखते हैं वो काफ़ी जल्दी समझ जाएंगे, और थोड़ा सा जैस अगर कमांड आपकी भी होगी, क्योंकि ज्योमेट्री या फिर जो मेंसुरेशन वाला पार्ट है बच्चे आसानी से कर लेते हैं, तो ये आपकी भी समझ में आ जाएगा बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.